हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi Capitals versus Kings Eleven Punjab के बीच में जो सेकंड आईपीएल का मैच खेला जाएगा, तो इस पर जो अपडेट आई है वो आपसे शेयर करूंगा और जो कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे जिनके खेलने के चांसेस अब थोड़े से बढ़ गए हैं उनके रिकॉर्ड्स आपसे शेयर करूँगा। तो इसका जो मेन वीडियो है वो आपको हमारे यूट्यूब चैनल यानी कि Fantasy Xpress पर ही मिल जाएगा, जो मैंने कल अपलोड किया था। वो एक डिटेल्ड वीडियो है, उसमें आपको सारे प्लेयर्स के स्टैट्स दिखेंगे, बट जो और एक्स्ट्रा प्लेयर खेल सकते हैं उनके स्टैट्स इस वीडियो में मैंने लिख दिया और साथ साथ जो न्यूज़ वगैरह निकल के आ रही है वो भी आपसे शेयर कर दूंगा। सबसे पहले बात करते हैं डीसी की टीम से न्यूज़ से। तो यहाँ पर ईशांत शर्मा जो है वो थोड़े से इंजर्ड है, बैक इंजरी इनको थोड़ी सी हो गई जिसके चलते इस मैच को ये मिस कर सकते हैं और मिस ही करेंगे मेरे हिसाब से। हर्षल पटेल, मोहित शर्मा और अवेश खान, इन तीनों में से कोई एक प्लेयर ईशांत शर्मा की जगह ले सकता है। तीनों ही काफ़ी अच्छे क्वालिटी पेसर्स हैं। बात करें किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से न्यूज़ से, तो कोई इनकी तरफ से तो कोई एक्स्ट्रा न्यूज़ अभी तक नहीं आई। मैं इनका ऑफिशियल पेज वॉच आउट कर रहा हूँ, बट अभी तक इनकी तरफ से कोई भी ऐसी हिंट नहीं आई कि कौन सा प्लेयर कंफर्म खेलेगा या फिर किसको इंजरी है, कुछ कोई अपडेट किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से नहीं है। अच्छा, इसके आ, अगर कोई न्यूज़ वगैरह मुझे मिलती है इस टीम की तरफ से तो आपको नीचे जो लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, उस पर आप जाइए, ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर अपडेट कर दूंगा, because bar bar video नहीं बना सकता, बट वहाँ पर आपको कंटेंट डायरेक्टली पोस्ट कर दूंगा। तो जाके हमारा टेलीग्राम चैनल जो है Dream11 Playing11 official, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए और ज्वाइन करिए। बात करते हैं प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की, तो दिल्ली कैपिटल से क्या प्लेइंग इलेवन हो सकती है। तो अभी तक यहाँ पर अजिंक्य रहाणे पे भी कोई अपडेट नहीं आया, अजिंक्य रहाणे इस मैच में खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे, चांसेस तो बहुत ज़्यादा कम है उनके खेलने के। वैसे खेलते हैं तो नंबर चार पे खेलते हैं, बट स्क्वाड में शामिल है तो हो सकता है कि टीम इनको खिलाए और खिलाती है तो फिर पृथ्वी शॉ जा सकते हैं as an opener, because Shikhar Dhawan के साथ फिर अजिंक्य रहाणे खेल सकते हैं, but as an opener Prithvi Shaw ज़्यादा बेटर है, तो अजिंक्य रहाणे के अभी चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम मुझे लग रहे हैं। तो शिखर धवन, पृथ्वी शॉ टीम के लिए लगभग कंफर्म ओपन करने वाले हैं। नंबर तीन पे श्रेयस अय्यर रहेंगे। नंबर चार पे आपको मार्कस स्टोइनिस इस बार बैटिंग करते हुए देख सकते हैं। ऋषभ पंत को हो सकता है नंबर पाँच या नंबर छः पे बैटिंग करने का मौका मिले, तो थोड़ा इनको डीप्रमोट किया जा सकता है। मार्कस स्टोइनिस को नंबर चार पे, नंबर पाँच पे चाहे तो ऋषभ पंत चाहे तो शिमरन हेटमायर, ऐसा हो सकता है। टीम के पास एक और ऑप्शन है अक्षर पटेल की, अगर एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर खिलाना चाहें तो शिमरन हेटमायर की जगह पे ला सकते हैं। या भी रविचंद्रन अश्विन इसके बाद बैटिंग करने आएंगे और बॉलिंग भी काफ़ी अच्छी करते हैं। फिर कगिसो रबाडा इनके मेन स्ट्राइक बॉलर जो कि डेथ में बॉलिंग करेंगे। अमित मिश्रा टीम के मेन स्पिनर, संदीप लामिछाने की जगह पर टीम चाहे तो नॉर्जे सैम्स को भी खिला सकती है, जिनके रिकॉर्ड्स भी टीम के लिए काफ़ी अच्छे रहे हैं, यानी कि अपने अपने टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैच जो उन्होंने खेले हैं उसमें काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस नॉर्जे और सैम्स के रहे हैं। इसके बाद ईशांत शर्मा की जगह पे हर्षल पटेल, मोहित शर्मा और अवेश खान में से कोई एक खेल सकता है। तो अब ये जो नए प्लेयर हैं इनके स्टैट्स भी आपसे शेयर कर देता हूँ, क्या इनके स्टैट्स रहे हैं। सो, अपनी कंट्रीज में जो इन्होंने मैचेस वगैरह खेले हैं टी ट्वेंटी के, उसमें जैसे कि एनरिच नॉर्जे की अगर हम बात करें तो राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, बाईस मैचेस में सत्ताईस विकेट निकाल चुके हैं टीम के लिए। आईपीएल के स्टैट नहीं है ये, ये इनकी कंट्री के डोमेस्टिक स्टैट्स का स्टैट है, ऑन रिकॉर्ड है। तो यहाँ पर बात करते हैं बेस्ट विकेट्स की, तो चार विकेट निकाल के उन्नीस रन इनका बेस्ट परफॉर्मेंस है और लगभग हर सत्रह बॉल में ये एक विकेट टीम को पिक करके देते हैं, डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं। बहुत बढ़िया प्लेयर है और मेरे हिसाब से रबाडा के साथ ये डेथ में गेंदबाजी करेंगे तो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज आपको मिल सकता है, because Delhi Capitals की बॉलिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है और किंग्स इलेवन पंजाब में की जो मिडिल ऑर्डर है वो उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है और टॉप ऑर्डर उनका काफ़ी मजबूत है, फिर मिडिल ऑर्डर में थोड़ी सी प्रॉब्लम चलती है। सो यहाँ पर मेरे हिसाब से लास्टली डेथ ओवर्स में इनको एडवांटेज जरूर मिलेगा एन एच नॉर्टजे और कगिसो रबाडा को। सैम्स की बात करें, डैनियल सैम्स को अगर खेलने का मौका मिलता है तो लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर है। सैंतीस मैच में बावन विकेट इनके नाम पे है और चार विकेट लेके चौदह रन इनका बेस्ट परफॉर्मेंस है। सो लगभग इनकी अगर हम बात करें तो लगभग हर चौदह बॉल में ये एक विकेट टीम को निकाल के देते हैं डैनियल सैम्स, तो काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेंगे और पूरी टीम में सबसे बढ़िया बॉलर है डैनियल सैम्स, खेलने का मौका मिलता है तो इनको टीम में ज़रूर सेलेक्ट करिएगा। इसके बाद जो मैंने आपको तीन बॉलर बताए थे ईशांत शर्मा की जगह पे जो खेल सकते हैं, जैसे कि आवेश खान, मोहित शर्मा और हर्षल पटेल, तो इनके स्टैट्स भी देख सकते हो, तीनों के तीनों पेसर्स हैं और ये इनके स्टैट्स रहे हैं। ये इनके कुछ रिसेंट फॉर्म है आईपीएल में जो उन्होंने खेले हैं। ब्लू कलर में जो आप देख रहे हो ये सारी टीमों के खिलाफ इनका आईपीएल में परफॉर्मेंस है। जो रेड कलर में आप देख रहे हो ये प्रॉपरली इनका जो परफॉर्मेंस है वो है किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ, यानी कि जब पंजाब के खिलाफ ही खेलते हैं तो ये इनका परफॉर्मेंस रहता है। रिसेंट टू ओल्डेस्ट जमाए हुए हर्षल पटेल का काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है पंजाब के खिलाफ और रिसेंट फॉर्म भी आईपीएल में काफ़ी अच्छा रहा है, तो ये काफ़ी अच्छे आपके लिए मस्ट हैव पिक रहेंगे अपनी टीम में। मोहित शर्मा की बात करें तो इनका परफॉर्मेंस भी ठीक ही रहा है। आ, इनका अगर रिसेंट फॉर्म देखें तो वो थोड़ा सा एवरेज है, थोड़ा सा हर्षल पटेल ज़्यादा बेटर परफॉर्मर मेरे हिसाब से रहेंगे अगर उनको मौका मिलता है, और वैसे भी उनको ही मौका मिलना चाहिए बिकॉज ओवरऑल परफॉर्मेंस भी मोहित शर्मा और उनमें हर्षल पटेल में हर्षल पटेल का बेटर है। ये थोड़ा बैटिंग में भी एडवांटेज दे सकते हैं टीम को, ये बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, तो ये एक एक्स्ट्रा ऑप्शन रहेगा टीम के पास, एक्स्ट्रा एडवांटेज रहेगा। अवेश खान की बात करें तो इनका परफॉर्मेंस टीम के लिए इतना अच्छा नहीं रहा, पिछले आईपीएल में भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था इनका, और जब ये खेलते हैं किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ तो भी इतना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाते हैं। तो ये रहे प्लेयर जो ईशांत शर्मा की जगह पर खेल सकते हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं अक्षर पटेल की, जिनके थोड़े बहुत चांस है खेलने के, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं। दो सौ पचासी ओवर में इकहत्तर विकेट इनके नाम पे हैं, चार विकेट लेके इक्कीस इनका बेस्ट परफॉर्मेंस है, एक बार चार विकेट लिया है। रिसेंट फॉर्म आईपीएल में अगर हम देखें तो वो थोड़ा सा एवरेज है, और लास्ट जब ये किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ खेले थे उसमें उन्होंने दो विकेट निकाली थी। अब बात करते हैं किंग्स इलेवन पंजाब की टीम की, तो किंग्स इलेवन पंजाब की जो प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है इस मैच में वो ये हो सकती है। के एल राहुल ओपन करेंगे क्रिस गेल के साथ, नंबर तीन पे मयंक अग्रवाल आएंगे। अब नंबर चार या पाँच के आसपास ग्लैन मैक्सवेल इस मैच में खेल सकते हैं। थोड़ी जो हिंट मिली है उसके अकॉर्डिंग, जो टीम न्यूज़ वगैरह आती है ऑफिशियल अकाउंट्स पे, उसके अकॉर्डिंग चार या पाँच पे ग्लैन मैक्सवेल को ट्राई किया जा सकता है। बहुत बढ़िया प्लेयर है और इस वेन्यू पे ज़्यादा बेटर ये परफॉर्म कर सकते हैं। उसके बाद करुण नायर हैं जो आपको शायद नंबर पाँच पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे। नंबर छः पे आपको सरफराज खान यहाँ पर मनदीप सिंह में से कोई एक दिखेगा। इसके बाद कृष्णप्पा गौतम टीम ने ऐड करे हैं। इसके बाद मुजीबुर रहमान है, मोहम्मद शमी, रवि बिश्नोई और शेल्डन कॉटरेल। तो अब थोड़ी सी बॉलिंग इनकी स्ट्रेंथ, बॉलिंग में स्ट्रेंथ इनकी लग रही है। जो किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से प्रीव्यू आया है प्लेइंग इलेवन का, उसमें ये प्लेयर्स अवेलेबल हैं, यानी कि इन प्लेयर्स को शामिल किया गया है प्लेइंग इलेवन में। तो मेरे हिसाब से ये थोड़े ज़्यादा करेक्ट प्लेइंग इलेवन हो सकती है। बात करते हैं कुछ प्लेयर्स की। मनदीप सिंह की अगर हम बात करें, जिनका रिकॉर्ड हमने पिछले वीडियो में शेयर नहीं करा था, राइट हैंडेड बैट्समैन है, स्ट्राइक रेट एक सौ पच्चीस का है, नाइन्टी सेवन मैचेस में पंद्रह समथिंग रन है, पाँच बार पचास लगाया है, दस बार डक पे ये आउट भी हुए हैं।
इसके बाद हम बात करते हैं परफॉर्मेंस की। रिसेंट परफॉर्मेंस अगर हम इनका देखें तो वो इतना कोई खास नहीं रहा आईपीएल में। पिछले कुछ मैच उठा के देखें तो एक आधी मैच में अच्छा परफॉर्म किया है। और अगर हम बात करें इनका परफॉर्मेंस दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ तो वो थोड़ा सा बेटर रहता है। अगर एवरेज देखें तो लगभग 20-22 रन के अराउंड निकलेगा इनका एवरेज। इसके बाद बात करते हैं करुण नायर की। सो गाइस ये रहे करुण नायर के स्टैट्स। 128 का स्ट्राइक रेट, 69 मैचेस में 1400 समथिंग रन है, एवरेज 24 का बनता है। 10 बार 50 लगा चुके हैं, शून्य बार 100 लगाया है, दो बार डक पे आउट हुए। रिसेंट फॉर्म अगर हम इनका आईपीएल का देखें 2019 में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था, बट कुछ मैचेस में काफ़ी अच्छा भी इन्होंने खेला, जैसे कि एक चौवन रन की ये पारी, इकतीस, तेईस, चौंतीस रन की पारी। तो रेयरली ये परफॉर्म कर पा रहे थे। लास्ट सीजन लगभग फोर्टी परसेंट मैच में ही अच्छा परफॉर्मेंस था इनका, साठ परसेंट मैचेस में टोटल फ्लॉप गए थे। अगर हम इनका परफॉर्मेंस देखें दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ तो वो काफ़ी अच्छा रहता है, और उसमें अगर आप देखें तो लास्ट कुछ मैचेस में जो परफॉर्मेंस इनकी आई है वो इसी टीम के खिलाफ आई है, तो ये एक बहुत अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। इसके बाद बात हम करते हैं कृष्णप्पा गौतम की। Right arm off break bowler हैं और बैटिंग भी ये काफ़ी अच्छी कर लेते हैं, तो एक स्लाइट है जहाँ पर रहेगा टीम के पास। एज अ बैट्समैन भी इनको ट्राई कर सकते हैं, अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो ये रन्स कुछ फायर कर सकते हैं। एज अ मेन बॉलर ही टीम के लिए खेलेंगे। साठ ओवर में बारह विकेट उन्होंने निकाल रखे हैं टीम के लिए, दो पे बार दो दो विकेट लेके बारह इनका बेस्ट परफॉर्मेंस है। और रिसेंट फॉर्म अगर आईपीएल में देखें तो वो इतना अच्छा नहीं है इनका, पिछले पाँच छः मैच से विकेटलेस रहे थे और दो से तीन ओवर ही करा, ज़्यादा ओवर भी इन्होंने नहीं कराए थे। और अगर हम बात करें इनके दिल्ली कैपिटल्स खिलाफ परफॉर्मेंस की तो उसमें भी इनको विकेट वगैरह नहीं मिल रखी है। शेल्डन कॉटल जो टीम के मेन बॉलर साबित हो सकते हैं, left arm fast medium bowler हैं। हालांकि सीपीएल में इतना कोई अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से देखने को नहीं मिला था और इन पिचेस पे ही पता नहीं अच्छा फॉर्म दिखेगा कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर भी थोड़ा स्पिन को ऐड रहेगा एड रहेगा। नाइन्टी फाइव मैचेस में अभी तक एक सौ अट्ठाईस विकेट शेल्डन कॉटल निकाल चुके हैं, चार विकेट इनका बेस्ट परफॉर्मेंस है, बीस रन देखिए। और ये भी स्ट्राइक बॉलर हैं टीम के, सोलह हर सोलह बॉलों में लगभग एक विकेट निकाल लेते हैं, very good death bowler. So ये रही बात सारे प्लेयर्स की, मैंने आपको लगभग हर प्लेयर के बारे में इन्फो दे दी। आप चाहो तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं एक बार स्क्रॉल कर दे रहा हूँ तो नीचे से ऊपर तक, तो जो भी प्लेयर का आपको रिकॉर्ड चाहिए चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और कोशिश करूँगा टेलीग्राम पे भी ये सब पोस्ट कर दूँ, तो वहाँ पर हमसे ज्वाइन हो जाइए तो आपको आपका थोड़ा टाइम बच जाएगा। सो ये वो प्लेयर्स हैं और जो प्लेइंग इलेवन प्रोबेबल हो सकती है वो भी आपको मैंने बता दिया। सो गाइस अब वीडियो को यहाँ पर हम करते हैं ख़त्म, अभी के लिए इतना ही है। और प्लेइंग इलेवन जैसी फाइनल आ जाएगी हम आपको ड्रीम इलेवन टीम प्रोवाइड कर देंगे आ, अपने चैनल पे, टेलीग्राम चैनल पे, नीचे लिंक उसका दिया हुआ है, जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। फिलहाल के लिए इतना ही। Okay guys, bye, best of luck.